Welcome students, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे mass spectrometry के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इंट्रोडक्शन ऑफ mass spectrometry. आगे हम इसके बाद इंट्रोडक्शन के बाद प्रिंसिपल देखेंगे। नेक्स्ट हम देखेंगे कि types of ions and peaks. तो स्टार्ट करते हैं वीडियो इंट्रोडक्शन के साथ। तो mass spectrometry क्या होता है? देखो, mass spectrometry जो होती है वो यूज़ करते हैं किस लिए? किसी भी कंपाउंड के मॉलिक्यूलर मास को डिटरमाइन करने के लिए या फिर मॉलिक्यूलर वेट को डिटरमाइन करने के लिए, और साथ ही साथ उस कंपाउंड की एलिमेंटल कंपोजिशन को भी हम इससे डिटरमाइन कर सकते हैं। सेकेंड चीज़ है, ये एक क्या है, मोस्ट एक्यूरेट मेथड है amongst all other spectroscopic technique से। Next, in this technique the signal will appear in the form of mass to charge ratio. इसका मतलब क्या है? देखो, इस टेक्निक में हमें क्या होते हैं, सिग्नल्स प्रोवाइड होते हैं। तो जो सिग्नल्स आते हैं वो किस फॉर्म में होते हैं? मास टू चार्ज रेशियो की फॉर्म में। और मास टू चार्ज रेशियो को हम कैसे डिनोट कर सकते हैं? एम बाय ई और एम बाय जेड। तो एग्जाम्पल से बता दूँ कि मास टू चार्ज रेशियो किस टाइप से निकालते हैं। जनरली इसमें क्या होता है, जो हम चार्ज लेते हैं, जनरली जो चार्ज लेते हैं वो प्लस वन लिया जाता है, लेकिन कुछ मोस्ट ऑफ द केसेस, मतलब कुछ ही रियरली केसेस में हम प्लस टू लेते हैं, लेकिन लगभग हम इसमें कौन सा चार्ज लेते हैं, प्लस वन। फॉर एग्जाम्पल इसमें नियोपेंटेन है, देखो जैसे C, C S three, C S three, C S three, यहाँ पे सी एस थ्री। तो अगर हम इसका मॉलिक्यूलर मास फाइंड करते हैं तो कैसे करेंगे, यहाँ पे मैंने दिखा रखा है इस वीडियो में। साथ में साथ इसमें कितना मॉलिक्यूलर मास आया, 72 आया है इसका। तो molecular mass of neopentane is 72। तो अब मैंने आपको बताया कि जनरली हम इसमें कितना चार्ज लेते हैं, प्लस वन। तो मास टू चार्ज अगर मैं रेशियो निकालूँ तो क्या आएगा, 72 अपॉन प्लस वन। तो इसका मतलब कितना आंसर आया, 72। तो नेक्स्ट है इसमें जो mass to charge ratio is equal to the molecular weight of the compound. देखो अभी इसमें मास टू चार्ज रेशियो जब हमने निकाला किसका, नियोपेंटेन का, तो आंसर कितना आया है, 72। और 72 ही उसका molecular mass of the neopentane था। तो इसका कहने का मतलब है कि जितना हमारा मॉलिक्यूलर मास होता है लगभग उतना ही हमारा मास टू चार्ज रेशियो भी आता है। या यह कह सकते हैं कि मास टू चार्ज रेशियो किसके इक्वल होता है, molecular weight of the compound के इक्वल। सेकेंड इसमें हम बात करते हैं प्रिंसिपल के बारे में। तो प्रिंसिपल देखो इसमें क्या है, प्रिंसिपल में क्या है, इसमें जो भी कंपाउंड या जिस भी कंपाउंड को हमें पता लगाना है कि कितना उसका मॉलिक्यूलर मास है या उसकी एलिमेंटल कंपोजिशन क्या है, तो उसको हम बीम ऑफ इलेक्ट्रॉन से क्या कराते हैं, बम्बार्डेड कराते हैं। तो उसमें क्या होता है, देखो इस डायग्राम में अगर आपको दिख रहा हो यहाँ पे, तो ये मॉलिक अगर हम कोई कंपाउंड लिया है, तो यहाँ पे क्या है, इलेक्ट्रॉन बीम्स है। तो इसमें क्या है, कोई इलेक्ट्रॉन जो होता है, एक इलेक्ट्रॉन अगर इस कंपाउंड पे अटैक कर रहा है, ये जो इलेक्ट्रॉन की बीम से हमने बम्बार्डेड कराया, तो एक इलेक्ट्रॉन अगर अटैक कर रहा है तो अटैकिंग के बाद क्या होता है, इस कंपाउंड में से जिस इलेक्ट्रॉन ने अटैक करा है वो क्या होता है, वापस निकल जाता है। साथ ही साथ इस कंपाउंड में से भी एक इलेक्ट्रॉन क्या हो जाता है, बाहर आ जाता है। तो इसका एक बार दोबारा बताती हूँ। देखो जो इलेक्ट्रॉन इस पर अटैक कर रहा है कंपाउंड पे, वो तो बाहर निकल जाता है अटैकिंग के बाद, साथ ही साथ एक इलेक्ट्रॉन इसमें से और बाहर निकलता है, वो निकलता है कंपाउंड में से। तो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो इसमें बाहर आए हैं वो कितने हुए हैं, दो। तो यहाँ पे दिखा रखा है, देखो M plus electron arrow seventeen electron volt दिया है। तो देखो M है, M मतलब नॉर्मल कंपाउंड है, जब उसमें से कोई इलेक्ट्रॉन निकलता है तो उस पर कौन सा चार्ज आता है, प्लस चार्ज आता है, साथ ही साथ एक रेडिकल भी फॉर्म होगा, okay, and plus two electron. ये दो इलेक्ट्रॉन का मतलब है, एक तो जिसने अटैक करा था वही निकल गया है, सेकंड जो इलेक्ट्रॉन है वो कौन सा निकला है, कंपाउंड में से निकला है। तो देखो due to the removal of the electron, अब जब इलेक्ट्रॉन निकला है तो उस पर पॉजिटिवली चार्ज आ गया, और पॉजिटिवली चार्ज जो आया है मतलब जो एम प्लस बना है उसको बोला जाता है मॉलिक्यूलर आयन। क्या बोला जाएगा, मॉलिक्यूलर आयन। जो मॉलिक्यूल से जो आयन फॉर्म हो रहा है इलेक्ट्रॉन के लूज के बाद या रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन के बाद, तो उसका बोला जाता है मॉलिक्यूलर आयन। अब मॉलिक्यूलर आयन क्या होता है, स्टेबल फॉर्म में आने के लिए फ्रेगमेंट होता है दोबारा से। अब मॉलिक्यूलर जो आयन है वो क्या होता है, फ्रेगमेंट होता है, मतलब और टूटता है कुछ और आयंस में तो और स्टेबल फॉर्म में आ जाता है। तो इसमें क्या है, देखो इसमें दिखा रखा है जैसे M है प्लस इलेक्ट्रॉन, तो क्या बना M प्लस और रेडिकल और प्लस टू इलेक्ट्रॉन। अब देखो अब इसमें से क्या होगा, दो फ्रेगमेंट दिखाए हैं, एक तो इसमें M1 दिखाया है, एक M2। अगर M1 प्लस चार्ज है तो M2 रेडिकल फॉर्म हो सकता है, या M1 अगर रेडिकल फॉर्म है तो M2 प्लस चार्ज। लेकिन क्या होगा, ये तो इन्हें क्या बोला जाता है, फ्रेगमेंट आयन। जो मॉलिक्यूल जब, जो मॉलिक्यूलर आयन जब फ्रेगमेंट होता है स्टेबल फॉर्म में आने के बाद, तो जो आयंस में टूटता है उसे बोला जाता है फ्रेगमेंट आयन। अब इसमें क्या है, लेकिन जो mass spectrometry जो हम पढ़ते हैं उसमें क्या होता है, रेडिकल वाली टर्म्स को हम नहीं लेते। वो जो डिटेक्ट करता है mass spectrometry वो सिर्फ क्या डिटेक्ट करता है, आयनिक फॉर्म, मतलब इसमें केटायंस बन रहे हैं तो खाली प्लस चार्ज वाले को इसमें डिटेक्ट करेगा। जैसे कौन कौन से हो गए, plus M plus, M one plus, M two plus. Second चीज़ है इसमें जो हमें, इसमें अगर हमें कोई टेक्निक को इसको यूज़ कर रहे हैं mass spectrometry को, तो इसमें अगर हमें कोई मटेरियल हमें डिटेक्ट करना है तो उसका अगर कंसंट्रेशन वन पीपीएम से भी कम है तो वो ईजिली इस टेक्निक से डिटरमाइन हो जाता है। अब इसमें फ्रेगमेंट आयन की मैं कुछ एग्जांपल इसमें दिखाती हूँ। देखो जैसे इसमें है नियोपेंटेन का ही एग्जांपल हम लेके चल रहे हैं, अभी इसमें एक ही एग्जांपल की बात करेंगे फिलहाल।
नियोपेंटेन है, इलेक्ट्रॉन का लूज होकर जब इसमें आयन बना क्या बनेगा, C five H twelve plus. Mass to charge ratio मैंने क्या बताया था, सेवेंटी टू आ रहा था और इसका मॉलिक्यूलर वेट भी क्या होता है, सेवेंटी टू ही होता है। तो देखो ये दोबारा किसमें हुआ है, स्टेबल फॉर्म में आने के लिए फ्रेगमेंटेशन हुआ है। तो कौन कौन से फ्रेगमेंट बने हैं, C four H nine plus, C three H five plus, C two H five plus, C two H three plus. कुछ बुक्स में आपको इसके फ्रेगमेंटेशन कुछ और भी नज़र आएंगे, तो लेकिन मेरा मेन मोटिव है यहाँ पे फ्रेगमेंट समझाने का कि किसमें जो आयंस टूट रहे हैं उन्हें बोला जाता है एक तो फ्रेगमेंट आयन। सेकेंड चीज़ यहाँ पे सबका मास टू चार्ज रेशियो निकाला है, वो मैंने आपको बता ही दिया कैसे निकलता है। एक तरह से सबका मॉलिक्यूलर मास ही मास टू चार्ज रेशियो होता है। सेकेंड इसमें बात करी है रिलेटिव इंटेंसिटी की। तो रिलेटिव इंटेंसिटी की अगर हम देखें तो एक तरह से रिलेटिव अबेंडेंस की बात होती है। तो देखो आप इसमें कितनी हंड्रेड है, forty one point five, thirty eight point five and fifteen point seven. आगे इसमें है एक सेकेंड, अब इससे क्या होता है, हमें इसमें क्या मिलता है, जब फ्रेगमेंटेशन आयंस हमारे पास आ जाता है, मॉलिक्यूलर आयन हमें पता है, तो ये क्या होता है, mass spectrometry में हमें एक मास स्पेक्ट्रा मिलता है। मास स्पेक्ट्रा में क्या होता है, मास स्पेक्ट्रा में हमारे पास पीक्स बनती हैं और वो पीक्स कैसे बनती हैं, एक तो उसमें नीचे जो पोजीशन पे इस टाइप से जो हमें मिलता है, यहाँ पे होता है मास टू चार्ज और यहाँ पे होता है रिलेटिव इंटेंसिटी। इनकी हेल्प से वो पीक क्या होती हैं, फॉर्म होती हैं। सेकेंड चीज़ अगर हम इसमें बात करेंगे टाइप्स ऑफ आयन, कौन कौन से आयन्स होते हैं और कौन कौन सी इसमें पीक्स फॉर्म होती हैं, तो उसकी बात करते हैं। फर्स्ट हमारा आयन है मॉलिक्यूलर आयन। कौन सा है, मॉलिक्यूलर आयन और पेरेंट आयन। मॉलिक्यूलर आयन को ही पेरेंट आयन बोला जाता है। तो मॉलिक्यूलर आयन मैंने अभी जस्ट पीछे आपको बताया था, जिस मॉलिक्यूल से इलेक्ट्रॉन का रिमूवल होके जो आयन बनता है उसी को बोला जाता है मॉलिक्यूलर आयन और इसी को पेरेंट आयन भी बोलते हैं। तो मॉलिक्यूलर आयन से जो स्पेक्ट्रा में पीक ऑब्टेन होती है, जो फॉर्म होती है, उसी को क्या बोलते हैं, मॉलिक्यूलर आयन पीक बोला जाता है। नियोपेंटेन में जो C five H twelve plus जो आयन बन रहा था वो है मॉलिक्यूलर आयन इसमें। नेक्स्ट हमारा आ रहा था इसमें, नेक्स्ट जो हम बात करेंगे fragment ion and daughter ion और डॉटर आयन, मतलब फ्रेगमेंट आयन को ही डॉटर आयन भी बोला जाता है। तो फ्रेगमेंटेशन भी मैंने आपको बताया था। फ्रेग देखो, it is generated by the fragmentation of molecular ion the ionization chamber. जो फ्रेगमेंटेशन जो होता है इंस्ट्रूमेंटेशन में, वो कहाँ होता है, आयोनाइजेशन चैम्बर में होता है। तो जो मॉलिक्यूलर आयन अगेन जो टूटते हैं, जो फ्रेगमेंट्स में टूटते हैं, तब जो आयन हमारे ऑब्टेन होते हैं उन्हें बोला जाता है फ्रेगमेंटेशन आयन। यहाँ शॉर्ट में दिखा रखा है मॉलिक्यूलर आयन अगर दो आयन्स में टूट रहे हैं एम वन प्लस और एम टू प्लस, तो इन्हीं को क्या बोला जाएगा, फ्रेगमेंटेशन या फ्रेगमेंट आयन या फिर डॉटर आयन। और ये किसकी वजह से टूटते हैं, एक तो जो अनस्टेबिलिटी होती है M plus ion molecular ion में उसकी वजह से, साथ ही साथ आयोनाइजेशन पोटेंशियल की एनर्जी की वजह से। अब जो नियोपेंटेन में जितने भी मैंने C four H nine plus, C three H five plus, C two H five plus, C two H three plus में बताया था, ये सभी क्या थे इसमें फ्रेगमेंटेशन आयन थे।
नेक्स्ट टाइम बात करेंगे मेटास्टेबल पीक की। तो मेटास्टेबल पीक या फिर मेटास्टेबल आयन। अब मेटास्टेबल आयन क्या होता है सबसे पहले देखते हैं। देखो, कुछ फ्रेगमेंटेशन आयन जो होते हैं वो दोबारा से फ्रेगमेंट हो जाते हैं फील्ड या फ्लाइट फ्री रीजन्स में, मतलब आयोनाइजेशन चैम्बर में फ्रेगमेंट ना होते, नहीं होते हैं ये। ये कुछ फ्रेगमेंटेशन जो आयन्स होते हैं वो क्या होते हैं, फील्ड फ्री रीजन्स में ही दोबारा से फ्रेगमेंट हो जाते हैं इंस्टेड ऑफ आयोनाइजेशन चैम्बर, या फिर ये कह सकते हैं कि आयोनाइजेशन चैम्बर से आने से पहले ही वो फील्ड फ्री रीजन में क्या हो जाते हैं, दोबारा से फ्रेगमेंट हो जाते हैं। उन आयंस को बोला जाता है मेटास्टेबल आयन। एक तरह से पार्शियल ब्रेकडाउन होता है पाथ में ये, ठीक है। इसकी जो पीक्स होती हैं, जो मेटास्टेबल आयन से जो पीक बनती हैं, उन्हीं को बोला जाता है मेटास्टेबल पीक्स। अब पीक इसकी कैसी होती हैं, नॉर्मल जो पीक्स हमें मिलती हैं स्पेक्ट्रा में वो कैसी होती है, शार्प पीक होती है, लेकिन मेटास्टेबल आयन की जो पीक होती है वो ब्रॉड होती है, डिफ्यूज्ड पीक होती है, उसकी कोई लेस मतलब कोई एक तरह से डेफिनेट शेप नहीं होती, लेस डेफिनेटली शेप होती है, इंटेंसिटी उसकी कम होती है, फ्लैटन्ड होती है। जो मास टू चार्ज रेशियो, ये एम ऑब्लिक जेड लिखा हुआ है, मास अपॉन चार्ज लिखा हुआ है, जेड लिखा हुआ है, तो जेड लिखो या ई लिखो, बात इसमें एक ही है। तो इसमें जो अगर मास टू चार्ज रेशियो की जनरली जो वैल्यूज़ आती हैं वो कैसी होती है, इंटीग्रल वैल्यूज़ होती हैं, लेकिन मेटास्टेबल जो पीक्स जब मिलती हैं तो इसमें नॉन इंटीग्रल वैल्यूज़ होती हैं मास टू चार्ज रेशियो की। इसकी जो एनर्जी होती है पीक्स की लो एनर्जी होती है नॉर्मल आयन से, या मेटास्टेबल आयन की जो एनर्जी होती है नॉर्मल आयन से कैसी होती है, लो एनर्जी होती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं बेस पीक की। तो बेस पीक क्या होता है, देखो जो मोस्ट इंटेंस पीक होती है या फिर टॉलेस्ट पीक होती है मास स्पेक्ट्रम में, उसको बोला जाता है बेस पीक, या फिर ये बोल सकते हैं जिसका ग्रेटेस्ट रिलेटिव एबंडेंस। या एक और चीज़, अब हमने जब उसमें फ्रेगमेंटेशन देखा था नियोपेंटेन का, सी फोर एच नाइन की जो इंटेंसिटी दिखाई थी हंड्रेड थी, या ये कह सकते हैं जिसकी इंटेंसिटी सबसे ज़्यादा या हंड्रेड होती है उसको बोला जाता है बेस पीक। ये एक दो एग्जाम्पल ऐसे ही दिखाए हैं मैंने, मतलब एक किसी पर्टिकुलर उसके नहीं है कंपाउंड या मॉलिक्यूल के, नॉर्मल एग्जाम्पल्स ये हैं। यहाँ पे देखो इंटेंसिटी तक ये हंड्रेड इंटेंसिटी तक ये वाली पीक जा रही है, इसमें जो पीक जा रही है वो जा रही है ये वाली। तो इन दोनों जो स्पेक्ट्रा में जो बेस पीक होंगी ये और ये होगी, क्योंकि इसकी जो रिलेटिव इंटेंसिटी है कहाँ तक जा रही है, हंड्रेड तक इसकी इंटेंसिटी जा रही है। नेक्स्ट है एक लास्ट शायद है इसमें आइसोटॉप पीक। अब आइसोटॉप पीक नाम से ही समझ आना चाहिए, आइसोटॉप मतलब क्या होता है। आइसोटॉप पीक मतलब जिस अगर हमारे मॉलिक्यूल है किसमें अगर प्रेजेंट है क्या आइसोटॉप एलिमेंट, तो ये तब हमारी आइसोटॉप पीक जनरेट होती है। अगर किसी में ये पीक जो जनरेट होती है किसकी वजह से होती है, हैवियर आइसोटॉप एलिमेंट्स की वजह से, और इसकी जो पीक होती है लेस इंटेंस पीक्स होती है।
और इसमें एक एग्जाम्पल है जिसमें हमने कुछ पीक्स को डिफाइन करा है, एक तरह से देखने की कोशिश करी है। देखो जैसे ये मास स्पेक्ट्रा है, एक एग्जाम्पल है खाली, ये भी किसी पे बेस नहीं है किसी एग्जाम उस पर कंपाउंड या मॉलिक्यूल पे। तो ये मास चार्ज रेशियो है, यहाँ पे रिलेटिव इंटेंसिटी है, ये कुछ पीक्स बनाई है। अब इसमें क्या है देखो, इसकी इस वाली पीक की जो इंटेंसिटी है वो है हंड्रेड, तो that means it is a base peak. अब बेस पीक किससे आती है? जो फ्रेगमेंट जो आयन होते हैं उससे हमें बेस पीक मिलती है। जो फ्रेगमेंट आयन होते हैं उसमें जिसकी रिलेटिव एबंडेंस सबसे ज़्यादा होती है, या फिर ये बोल सकते हैं जिसकी इंटेंसिटी सबसे ज़्यादा होती है, उसे क्या बोला जाता है? बेस पीक। यहाँ पे नीचे भी देख सकते हो आप, देखो ये है M one plus, M two plus, M three plus, M four plus, ये सभी हैं फ्रेगमेंटेशन आयन। एम प्लस ये क्या है? मॉलिक्यूलर आयन। तो मॉलिक्यूलर आयन से जो पीक हमें मिलती है वो मॉलिक्यूलर आयन पीक होती है, ठीक है। नेक्स्ट इसमें जो बाकी बची हैं वो सभी क्या है? फ्रेगमेंट आयन पीक्स है। जो अदर फ्रेगमेंट जो हुए थे उससे जो पीक जनरेट हो रही हैं वो फ्रेगमेंट आयन पीक्स होती हैं। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। तो इस वीडियो में आज हम इतना ही करेंगे। इसमें हमने तीन चीज़ों को डिस्कस करा है। एक तो हमने इंट्रोडक्शन ऑफ मास स्पेक्ट्रा देखा है, principle of mass spectra, third देखा है हमने types of ions and peaks. Okay.